हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी भी मिली मौसम की ताज़ा जानकारी के मुताबिक जो है मध्य प्रदेश के इन जिलों में भारी मौसम में बदलाव और बारिश देखने को मिलेगी। अगले 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश में काफ़ी ज़्यादा जगहों पर झमाझम बारिश के अनुमान जताए जा रहे हैं। कई जगहों पर अभी भी भारी बारिश हो रही है तो अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान और भी ज़्यादा बारिश होने की संभावना जो है देखने को मिलने वाली। फिर एक बार बदलने वाले दोस्तों मध्य प्रदेश एमपी का मौसम। आप अगर मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। एक एक करके मध्य प्रदेश के सभी जिलों की मौसम की जानकारी जो है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। वही दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहाँ पर रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में मौसम का मिजाज बदल रहा है। बता दें कि अब चार दिन बाद मध्य प्रदेश के भोपाल, जबलपुर, होशंगाबाद, इंदौर संभागों के जिलों में भारी बारिश का दौर शुरू हो सकता है। और दोस्तों इसके पहले भी राजधानी का मौसम लगभग शुष्क रहा। वही दोस्तों बताया जा रहा है कि पिछले कई दिनों के दौरान जो है काफी मौसम बदला और पिछले दो दिनों के दौरान कई जिलों में बौछारें पड़ी है और अगले दो दिनों के दौरान भी भारी बारिश के साथ बौछारें पड़ने की संभावना जताई जा रही है। वातावरण में नमी के चलते बौछारों का सिलसिला जारी रहने वाला है। अरब सागर से आ रही नमी के कारण जो है कई इलाकों पर हल्की बौछारें पड़ सकती है तो कई जगहों पर भारी बारिश भी होगी। मौसम विभाग ने उज्जैन, होशंगाबाद, ग्वालियर, चंबल, भोपाल, शहडोल, जबलपुर, इंदौर, सागर और रीवा में कहीं कहीं पर भारी बारिश की संभावना जताई है। वर्तमान में मौसम विभाग ने बंगाल की खाड़ी के पश्चिमी मध्य में हवाओं के ऊपरी भाग में चक्रवात बन रहा है और साथ ही मानसून का ट्रफ का जो है पूर्वी छोर भी बंगाल की खाड़ी में है। इसके प्रभाव से जो है पूर्वी मध्य प्रदेश के रीवा, शहडोल संभाग के जिलों में भारी बारिश की कुछ गतिविधियां शुरू होने के अनुमान जताए जा रहे हैं। मौसम विभाग के मुताबिक दोस्तों बताया गया है, ताजा जानकारी के मुताबिक पिछले 24 घंटों के दौरान सुबह तक धार में 1.2, इंदौर में 0.2 मिलीमीटर बारिश हुई है। मौसम वैज्ञानिकों के माने तो दोस्तों बताया गया है कि बंगाल की खाड़ी में बन रहे सिस्टम के असर से पूर्वी मध्य प्रदेश के जिलों में काफी ज्यादा बौछारें पड़ने का सिलसिला शुरू हो सकता है। बता दें कि आपको मध्य प्रदेश के कई जिलों में इस बार मानसून जो है काफी ज्यादा जगहों पर सक्रिय और झमाझम बारिश हुई है। और दोस्तों बताया जा रहा है कि ग्वालियर और चंबल में भारी खतरे के निशान के ऊपर बारिश देखने को मिली। वही श्योपुर, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, विदिशा, रायसेन, राजगढ़, आगरा, मालवा, शाजापुर, उज्जैन और मंदसौर, भिंड, रीवा, सीधी और सिंगरौली में सामान्य से ज्यादा पानी गिर चुका है। वही दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है काफी ज्यादा जगहों पर अब तक जो है करीब 25 इंच बारिश हो चुकी है, यानी 25 इंच तक बारिश बरस चुकी है। और बताया जा रहा है कि दोस्तों मध्य प्रदेश में अगले तीन से चार दिनों के दौरान जो है काफी ज्यादा जगहों पर शुष्क रहेगा तो कई जगहों पर भारी बारिश भी होगी। एक सप्ताह के बाद तो दोस्तों ज्यादातर जिलों में भारी बारिश तो होने वाली है, लेकिन कई जिलों में दो से चार दिनों के दौरान गर्मी से राहत भी मिलेगी और कई जगहों पर बारिश से राहत मिलने वाली है। मध्य प्रदेश में एक महीने से ज्यादा समय चल रहा है और बारिश का दौर लगातार फिलहाल जो है अब थोड़ा बहुत थमा हुआ दिखाई दे रहा है। मध्य प्रदेश में ज्यादातर जिलों में भारी बारिश से लोगों को काफी राहत मिली थी और उसके थमने के बाद लोग जो है उमस और गर्मी से बेहाल नजर आए। भोपाल में दोस्तों बताया जा रहा है कि पिछले 24 घंटों के दौरान सबसे गर्म देखने को मिला और यहाँ पर पारा यानी कि लगभग जो है करीब बताया जा रहा है कि इकतीस के करीब रिकॉर्ड किया जा रहा है। मौसम वैज्ञानिकों ने बताया कि ग्वालियर चंबल में भी काफी ज्यादा जगहों पर भारी बारिश हुई है और मौसम विभाग ने अगले दो से चार दिनों के दौरान जो है काफी ज्यादा जगहों पर राजधानी भोपाल और साथ में दोस्तों बताया जा रहा है कि रीवा, सागर, शहडोल, जबलपुर, भोपाल, होशंगाबाद, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, चंबल संभाग में हल्की बौछारें पड़ने की संभावना भी जताई है। वही दोस्तों अगले दो से चार दिनों के दौरान मध्य प्रदेश में काफी ज्यादा जगहों पर भारी मौसम में बदलाव और बारिश की संभावना और मध्य प्रदेश के कई इलाकों में दोस्तों जो अभी भी छिटपुट के साथ अच्छी बारिश हो रही है और अगले दो से चार दिनों के दौरान भी काफी ज्यादा जगहों पर मध्य प्रदेश में भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। अगले चौबीस घंटों के दौरान भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, सागर और जबलपुर में समेत जो है दस संभागों में गरज चमक के साथ बारिश की संभावना और मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक बताया गया है कि एक सप्ताह तक मौसम ऐसा ही रहने वाला है और मौसम वैज्ञानिकों की माने तो एक सप्ताह के बाद जो है ना एक सिस्टम बंगाल की खाड़ी में आएगा, इसके एक्टिव होते ही वापस से इंदौर, होशंगाबाद और जबलपुर में दो दिनों तक तेज बारिश की संभावना है, यानी कि एक सप्ताह के बाद भारी बारिश होगी और इसके बाद ग्वालियर चंबल में भी काफी ज्यादा जगहों पर एक सिस्टम आएगा और बुंदेलखंड में जमकर बारिश होगी। और बताया जा रहा है कि दोस्तों जो है भोपाल में भी काफी ज्यादा जगहों पर एक सप्ताह में भारी बारिश की संभावना है और यहाँ पर अलर्ट भी जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक रीवा, सागर, शहडोल, जबलपुर, भोपाल, होशंगाबाद, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर और चंबल संभागों में कहीं कहीं पर गरज चमक के साथ बौछारें पड़ सकती है। इसके अलावा बाकी जगहों पर आसमान साफ रहने की संभावना है। तो अगले 48 घंटों के दौरान मौसम में काफी ज्यादा जगहों पर भारी बारिश की संभावना भी है। मानसून का दूसरा ब्रेक है, इससे पहले दोस्तों कई जगहों पर जो है मानसून की गतिविधियां थम गई है, लेकिन बताया जा रहा है कि दोस्तों खरगोन और जो है इंदौर में बाईस प्रतिशत, धार में सैंतीस प्रतिशत, बड़वानी में चौवालीस प्रतिशत और खरगोन में चौवालीस और साथ में खंडवा में बीस प्रतिशत, बुरहानपुर में इकतीस प्रतिशत और दोस्तों पन्ना में उनतीस प्रतिशत और बताया जा रहा है कि दमोह में सैंतीस, कटनी में तेईस, जबलपुर में तैंतीस और सिवनी में सत्ताईस और बालाघाट में बत्तीस प्रतिशत में हुई है। वही दोस्तों बताया जा रहा है कि मानसून की गतिविधि अभी भी कई जगहों पर जारी है। तो बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में जो है इस महीने खत्म होने तक काफी ज्यादा जगहों पर भारी बारिश भी होने वाली है। मध्य प्रदेश के रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, पन्ना, होशंगाबाद, रतलाम, उज्जैन, नीमच, मंदसौर, मुरैना, श्योपुर कला में भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। वही दोस्तों बात करें आज के घर बैठो जीतो इनाम में, तो आज का सवाल है आपकी पसंदीदा राजनीतिक पार्टी कौन सी है, यानी बीजेपी या फिर कांग्रेस या अन्य कौन सी पार्टी आपकी पसंदीदा है, कमेंट करके बताना। और कमेंट करने वाले लकी विनर को मिल सकता है तीन महीने के लिए Jio, Airtel, Idea, Vodafone recharge बिल्कुल फ्री। तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए अपनी पसंदीदा राजनीतिक पार्टी का नाम। वहीं दोस्तों मध्य प्रदेश के कई जिलों में अगले दो से चार दिनों के दौरान भारी मौसम में बदलाव और बारिश की संभावना है। खंडवा में दोस्तों दो दिन के बाद जो है आने वाले बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार को भारी से भारी बारिश और बिजली चमकने वाली है खंडवा मध्य प्रदेश में। वहीं दोस्तों देवास की बात करें तो देवास में इस समय जो है काफी ज्यादा जगहों पर बारिश रुकी हुई है, लेकिन अगले चौबीस घंटों के दौरान भारी मौसम में बदलाव और बारिश की काफी ज्यादा संभावना और कई जगहों पर भारी से भारी बारिश होगी। और बताया जा रहा है कि दोस्तों रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार को भारी मौसम में बदलाव बारिश होने वाली है। वहीं राजगढ़ की बात करें तो तीन दिनों तक राजगढ़ में भारी बादल छाए रहेंगे, कुछ जगहों पर छिटपुट तो कुछ जगहों पर भारी बारिश होगी और ज्यादातर बारिश जो है आने वाले गुरुवार को बहुत ही ज्यादा राजगढ़ मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगी। कई जगहों पर बिजली गिरने से मौसम में काफी ज्यादा बदलाव देखने को मिलने वाला है। शाजापुर की बात करें दोस्तों, शाजापुर में एक दिन छोड़ एक दिन बारिश हो रही है और बताया जा रहा है कि आने वाले बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार को भारी बारिश की संभावना बहुत अधिक है और शाजापुर में काफ़ी ज़्यादा जगहों पर भारी बारिश होगी और बिजली चमकने के आसार भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलने वाले शाजापुर में। सीहोर की बात करें दोस्तों, सीहोर में चार दिनों तक छिटपुट बारिश की संभावना है, लेकिन आने वाले गुरुवार को काफ़ी मौसम बदलेगा। बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार को भारी बारिश और बिजली चमकने के आसार बहुत अधिक है और सीहोर का मौसम पूरी तरह से बदल जाएगा। रायसेन की बात करें दोस्तों, रायसेन में दो दिनों तक काफ़ी बादल छाए रहेंगे, लेकिन भारी बारिश की संभावना आने वाले सोमवार से होगी। और बताया जा रहा है कि आने वाले सोमवार, मंगलवार, बुधवार और गुरुवार को भारी बारिश की संभावना बहुत अधिक है। कई जगहों पर बिजली चमकने और कई जगहों पर भारी से भारी बारिश होगी। छिंदवाड़ा की बात करें दोस्तों, छिंदवाड़ा में तीन दिनों तक काफ़ी ज़्यादा जगहों पर छिटपुट बारिश होगी, लेकिन आने वाले मंगलवार, बुधवार, गुरुवार को भारी बारिश के साथ बिजली भी गिरने वाली है और बताया जा रहा है कि छिंदवाड़ा का मौसम काफ़ी ठंडा सोना रिकॉर्ड किया जा रहा है। तापमान जो है ना छिंदवाड़ा का लगभग अट्ठाईस और छब्बीस के करीब रिकॉर्ड किया जा रहा है, यानी काफ़ी ठंडा सोना है। वही दोस्तों इंदौर की बात करें तो इंदौर में तीन दिन के बाद बहुत ही अच्छी बारिश होगी। आने वाले मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार को भारी बारिश की संभावना है। तापमान पच्चीस तक रिकॉर्ड किया जा रहा है। सुबह के समय और रात के समय भी काफ़ी ज़्यादा तापमान गिरावट है। दोपहर के समय लगभग बताया जा रहा है कि दोस्तों जो है तीस के नीचे ही तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है और इंदौर में दो दिन के बाद जो है भारी से भारी बारिश होगी, तब तक छिटपुट बारिश ज़रूर होगी, लेकिन दो दिन के बाद भारी बारिश के आसार है। भोपाल में भी दोस्तों बताया जा रहा है कि दो से चार दिनों के दौरान छिटपुट बारिश की संभावना कम है, लेकिन आने वाले बताया जा रहा है कि मंगलवार, बुधवार, गुरुवार को भारी से भारी बारिश और बिजली गिरने की आशंका और भोपाल में तेज हवाएं चलेगी और काफ़ी ज़्यादा जगहों पर ठंडा सोना मौसम रिकॉर्ड किया जाने वाला है। वही दोस्तों कटनी की बात करें तो तीन दिन के बाद कटनी में जो है मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार को भारी बारिश होगी और कटनी का मौसम पूरी तरह से बदल जाएगा और भारी बारिश के साथ कई जगहों पर बिजली गिरने की आशंका भी और काफ़ी ठंडा सोना मौसम जो है कटनी का देखने को मिलने वाला है। दोस्तों अगर आप भी कटनी में रहते हैं तो कौन से गाँव में रहते हैं कमेंट करके जरूर बताना। वहीं मंदसौर की बात करें दोस्तों, मंदसौर में शुष्क मौसम है। बताया जा रहा है कि पाँच दिन के बाद ही अच्छी बारिश होगी। आने वाले गुरुवार, शुक्रवार को भारी बारिश देखने को मिल सकती है मंदसौर मध्य प्रदेश में। दतिया में दोस्तों चार दिन के बाद ही अच्छी बारिश की संभावना आने वाले जो है गुरुवार से भारी बारिश होगी। गुरुवार, शुक्रवार को काफ़ी ज़्यादा जगहों पर भारी बारिश होगी और दोपहर के समय में भी तीस तक तापमान आने की संभावना दतिया मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगी। वहीं दोस्तों ग्वालियर की बात करें तो ग्वालियर में भी काफ़ी ज़्यादा जगहों पर शुष्क मौसम है, चार दिनों तक काफ़ी गर्मी पड़ेगी और बताया जा रहा है कि आने वाले गुरुवार, शुक्रवार को ही भारी बारिश के साथ बिजली चमकेगी और ग्वालियर का मौसम काफ़ी ठंडा सोना होने वाला है। वहीं भिंड की बात करें दोस्तों, भिंड में भारी गर्मी पड़ रही है, सैंतीस और अड़तीस के करीब तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है, बादल छाए हुए हैं, लेकिन भारी बारिश जो है आने वाले गुरुवार को ही देखने को मिलेगी। और छतरपुर में भी दोस्तों सेम टू सेम है, लगातार जो है गर्मी के मौसम बन रहा है और बताया जा रहा है कि आने वाले गुरुवार को अच्छी खासी बारिश होगी। तो यह था आज का मौसमी सिस्टम। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।